नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। हल्दी, जिसको संपूर्ण विश्व में खाने के रूप में मसाले के तौर पर प्रयोग किया जाता है, इसको आयुर्वेद और संस्कृत में हरिद्रा बोला गया है, जबकि हिंदी में हल्दी के नाम से ये प्रचलित है। इंग्लिश में इसको टर्मरिक और वनस्पति भाषा में इसको कुरक्यूमा लोंगा कहा जाता है। हल्दी कोई विशेष परिचय की मोहताज नहीं है। आज हम आपके लिए हल्दी के कुछ विशेष फ़ायदे लेकर आए हैं, जिनको जानकर आप भी कहेंगे कि हल्दी वास्तव में होती है गुणकारी। सबसे पहला प्रयोग हल्दी का जो सफल होता है वो है झाइयों और मुहासों के लिए। चेहरे और शरीर की त्वचा पर झाइयाँ होना, मुहासों के दाग धब्बे हो जाना और त्वचा की मलिनता को दूर करने के लिए एक चम्मच पिसी हुई हल्दी में दो चम्मच बेसन और संतरे के छिलकों को सुखाकर बनाया गया चूर्ण एक चम्मच, इसमें आधा चम्मच मलाई और इन सबको मिलाकर एक पेस्ट आपको बनाना है। और यदि ज़्यादा थिक पेस्ट है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, तो इसमें थोड़ा सा पानी का छींटा दे करके आपको लेप बना करके और इसको अपने शरीर पर उबटन आपको करना है। इससे इस तरह की चेहरे की झाइयों के निशान, कील मुहासों के निशान ख़त्म हो जाते हैं। हल्दी का जो दूसरा सफल प्रयोग रहता है वह है सर्दी और जुकाम की अवस्था में। सर्दी हो, जुकाम हो, गले में खराश होने लगी हो, संक्रमण के कारण गले में टॉन्सिल और सूजन आ गई हो, तब सोते समय आधा कप गर्म दूध में आधा चम्मच पिसी हुई हल्दी डालकर घोलकर आप इसको सेवन करें। इसके बाद कुछ नहीं लेना है, ख़ास तौर पर ठंडा पानी आपको बिल्कुल नहीं पीना है। ज़रूरी हो तो गुनगुने गर्म पानी से कुल्ला करके आप सो जाएं। यह प्रयोग तीन चार दिन करने से इस तरह की समस्याएं, सर्दी, जुकाम, टॉन्सिल वगैरह की बिल्कुल पूरी तरह ख़त्म हो जाती हैं। तीसरा प्रयोग, सफल प्रयोग हल्दी का आता है मसूड़ों के लिए। मसूड़ों से खून आना, पायरिया लगना, मुंह से बदबू आना, इन समस्याओं में आधा चौथाई चम्मच पिसी हुई हल्दी में थोड़ा सा सेंधा नमक, दो चुटकी लगभग, और कुछ बूंदें सरसों के तेल की मिलाकर इसको मसूड़ों और दांतों पर बहुत हल्के हल्के से मालिश करें और जो मुंह में लार बनती रहे उसको आप थूकते रहें। आधा घंटा तक इसको मुंह में लगा रहने दें। उसके बाद गुनगुने पानी से कुल्ला करके मुंह साफ कर लें। शुरुआत में दो तीन दिन हो सकता है कि एकदम से गंदगी कटने की वजह से मुंह में कुछ चीज़ या दर्द वगैरह महसूस हो, तो उसको सामान्य तौर पर लेकर चलें। दो चार दिनों में ये समस्याएं ख़त्म हो जाएंगी। इस प्रयोग को रोज़ दो बार आप दोहराएं तो पहले सप्ताह से ही आपको अपने दांतों में काफ़ी अच्छा आराम, मसूड़ों में काफ़ी अच्छी चमक आपको महसूस होने लगेगी।
फ़िलहाल के लिए हल्दी का आखिरी प्रयोग जो हम आपको बता रहे हैं वो है चोट और सूजन की समस्या में। पिसी हुई हल्दी और उसमें थोड़ा सा गीला चूना मिलाकर लेप बना लें और इसको आप चोट या सूजन पर लेप करें। लेप करने से पहले चाहे तो थोड़ा सा नारियल तेल आप उस जगह पर अप्लाई कर सकते हैं। तब इस हल्दी और चूने के लेप को आप वहाँ पर लगा लें और इसके ऊपर ढीली पट्टी आप बांध लीजिए। पीने में भी गर्म दूध के साथ एक चम्मच पिसी हुई हल्दी मिलाकर आप पीजिए तो चोट और सूजन की जो समस्या होती हैं उनमें बहुत जल्दी आराम होता है। दोस्तों, हल्दी के सफल प्रयोगों के बारे में यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट के द्वारा ज़रूर बताइएगा। आपसे निवेदन है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब आप कीजिए और सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को आप ज़रूर दबाएं। फ़िलहाल के लिए इतना ही। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।